हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को CCSU का बैक पेपर फॉर्म भरकर दिखाने वाला हूँ। CCSU के रेगुलर और प्राइवेट के सभी छात्र इस प्रकार से अपना बैक पेपर फॉर्म भर सकते हैं। बैक पेपर फॉर्म आपको एक अलग वेबसाइट से भरा जा रहा है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट पूरा फॉर्म भरकर दिखाने वाला हूँ। ठीक है, इस वीडियो को फॉलो करके रेगुलर और प्राइवेट के सभी छात्र अपना बैक पेपर का फॉर्म भर सकते हैं। तो फॉर्म भरने के लिए आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल या फिर क्रोम ब्राउज़र किसी को भी ओपन कर लें और ओपन करने के बाद में आप लोग सर्च बार में टाइप करेंगे C C S U A I M S E R P, C C S U M सर्प, आपको ये वेबसाइट सर्च करनी है। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद में यहाँ पर आप ध्यान देंगे, यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा C C S U dot A I M S E R P dot C O dot in exam slash C C S U पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको अपने फ़ोन को डेस्कटॉप से ऑफ़ कर लेना है। डेस्कटॉप मोड में आपको ये फॉर्म नहीं भरना है। इसके बाद नीचे आएंगे आप लोग, तो नीचे आने के बाद में यहाँ पर आपको दिखेगा examination form for regular and private yearly back exam form 2023। यहाँ पर आपको एक अलग लिंक दिया गया है, ठीक है। यहाँ से आपके बैक पेपर फॉर्म भरे जा रहे हैं। ये लिंक आपको अभी अभी दिया है, ठीक है। यहाँ से आपके फॉर्म आप भरे जाएंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अप्लाई now, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अब देखो, आपको अपने फ़ोन को डेस्कटॉप साइट से ऑफ़ करना है, ठीक है। डेस्कटॉप साइट को आपको ऑन नहीं करना है। ऑफ़ करने पर ये वेबसाइट आपको, ये पेज आपको इस तरीके से शो होगा। अब यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको दिखेगा एग्ज़ाम कैटेगरी का। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे होंगे, प्राइवेट का और रेगुलर का। तो private back exam paper form, तो ये जो ऑप्शन है वो B A, B com, M A, M com private के स्टूडेंट्स के लिए है। B A, B com, M A, M com first year, second year, final year सभी के सभी छात्रों को ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और B A, B S C, B com, M A, M S C, M com regular के छात्रों को ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। अपने हिसाब से आप लोग सेलेक्ट कर लें, आपको जिस भी कैटेगरी का, जिस भी ईयर का फॉर्म भरना हो। तो एक ऑप्शन आप लोगों को यहाँ सेलेक्ट करना है जो आपको भरना हो। इसके नीचे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा enrolment number, registration number, student roll number, Aadhaar number, exam form number. तो यहाँ पर इनमें से कोई भी रोल नंबर आप लोग डाल सकते हैं। इवन कि आप लोग आधार नंबर भी डाल सकते हैं। आधार नंबर से भी आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप कोई भी नंबर डाल दें। इसके बाद में नीचे आप लोग आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा प्रोग्राम एडमिशन ईयर, आपने इस प्रोग्राम में एडमिशन किस वर्ष में लिया है। तो अगर आपका सेकेंड ईयर हो, यानी अगर आप लोग फर्स्ट ईयर का फॉर्म भर रहे हो तो आप लोग 2023 सेलेक्ट करके देख लेना, और सेकेंड ईयर के छात्र 2022 को सिलेक्ट कर लेंगे, थर्ड ईयर के छात्र 2021 सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग सिलेक्ट कर लेना। तो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेता हूँ।
इसके नीचे है प्रोग्राम नेम, मतलब आप कौन सा कोर्स कर रहे हैं, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। तो जैसा कि हम ये प्राइवेट का हमने ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर प्राइवेट के कोर्स आ रहे हैं। BA first year, second year, third year के सब छात्र ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। BCom first year, second year, third year private के छात्र ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और एमए के छात्र अपने सब्जेक्ट के हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। एम कॉम आपको नीचे मिल जाएगा, तो यहाँ से आपको अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद में अगर देखो आप लोग रेगुलर वाला ऑप्शन अगर सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पर रेगुलर के कोर्स आ जाएंगे। बीए रेगुलर, बीएड वगैरह, यहाँ बीए बीएड और बीसीए वगैरह ये रेगुलर के कोर्स हैं, ये भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इनको आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो इनको भी। तो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, आप लोग अपने हिसाब से सिलेक्ट करिएगा। फिर इसके बाद में आप लोगों को ये कैप्चा कोड यानी वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर दिख रहा होगा, ये आपको इस वाले कॉलम में डाल देना है। और डालने के बाद में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा नेक्स्ट ऑप्शन, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद में आपका फॉर्म आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा, ठीक है। आपका कॉलेज वगैरह आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो हो जाएगी। आप लोग सबसे पहले अपने फ़ोन को डेस्कटॉप साइट से ऑफ कर लेंगे, ठीक है। डेस्कटॉप साइड में आपको फॉर्म नहीं भरना है, वरना आपको बहुत दिक्कत आएगी। तो इसके बाद में आप लोग नीचे आएंगे। अब सबसे पहले आपको आपका कॉलेज फील्ड मिलेगा, नीचे इनटेक ईयर आपने एडमिशन कब लिया है वो ईयर दिखेगा यहाँ पर। इसके नीचे आपको आपका जेंडर दिखेगा, ये फील्ड मिलेगा। डेट ऑफ बर्थ आपको फील्ड मिलेगी। स्टूडेंट नेम यानी आपका नेम आपको फील्ड मिलेगा। नीचे आएंगे तो नीचे आपको आ, आपका आपके फादर का नेम, मदर का नेम फील्ड मिलेगा। अब नीचे आपको अपना नेम हिंदी में डालना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा students full name in Hindi, आपको अपना नेम यहाँ पर हिंदी में डालना है। नीचे है father name in Hindi, father का नेम यहाँ पर आपको हिंदी में डालना है। इसके नीचे है mother name in Hindi, mother का नेम आपको यहाँ पर हिंदी में डालना है। इसके नीचे है नेशनलिटी, ये आपको फील्ड मिलेगी। नीचे है ईमेल आईडी, तो यहाँ पर आप लोगों को अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। इसके नीचे आएंगे तो नीचे आपको आपका मोबाइल नंबर फिल मिलेगा। नीचे है रिलीजन, ये आपको सिलेक्ट मिलेगा। कैटेगरी आपको सिलेक्ट मिलेगी। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सब कैटेगरी सिलेक्ट मिलेगी। इसके नीचे आपको आधार नंबर सिलेक्ट मिलेगा। इसके नीचे आप लोग आएंगे तो यहाँ पर आपको N A D I D डालनी होगी अगर आपके पास हो तो, नहीं हो तो इसको आप लोग छोड़ भी सकते हैं। इसके नीचे है मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब आपको किस मीडियम में एग्ज़ाम देना है। तो यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दो ऑप्शन आएंगे, आपको जिस भी मीडियम में बैक पेपर देना हो आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो दो ऑप्शन आप लोग एक ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके नीचे है एड्रेस, तो पहले यहाँ पर आपको दिखेगा permanent address, address line one, तो ये आ, ये आपका एड्रेस होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, मतलब यहाँ पर फिल करना है, डालना है, और यहाँ पर आपको अपना ज़िला डालना है।
फिर इसके नीचे है सिटी, मतलब आप जहाँ रहते हैं आपकी सिटी कौन सी है, आपको अपनी सिटी डालनी है। फिर इसके नीचे है पिन कोड, आप जिस एरिया में रहते हो उस एरिया का पिन कोड क्या है वो आपको इस वाले कॉलम में डालना है। फिर इसके बाद में नीचे आपको दिख रहा होगा करस्पॉन्डेंस एड्रेस, तो अगर आपका एड्रेस सेम होगा तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इस correspondence address same as permanent address, तो आपको इस पर टिक लगा देना है। टिक लगाते ही सेम एड्रेस आपको नीचे भी फिल हो जाएगा। फिर इसके बाद में आप लोग नीचे आएंगे। अब नीचे आने के बाद में आपको आपका फ़ोटो दिखाई देगा। ये फ़ोटो आपको यहाँ पर अपलोड मिलेगा, आपको अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। इसके नीचे आपको आपके सिग्नेचर भी अपलोड कर मिलेंगे, ये आपको अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोटो सिग्नेचर आपको अपलोड नहीं करना है, ये आपको अपलोड मिलेंगे। नीचे आएंगे आप लोग तो नीचे आने के बाद में आपको टेंथ की मार्कशीट यहाँ पर अपलोड करनी है, tenth education passing passing certificate. तो चूज़ फाइल में आप लोग जाएंगे, मोबाइल फ़ोन से भी आप लोग अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। मोबाइल फ़ोन में आप लोग उसका डॉक्यूमेंट का फ़ोटो खींचें, फिर उसकी पीडीएफ बनाएं, पीडीएफ बनाने के बाद में उसका साइज़ ठीक करें और साइज़ ठीक करने के बाद में अपनी गैलरी में सेव करना है और यहाँ से चूज़ फाइल में जाकर और फाइल्स में जाकर यहाँ पर आप लोग अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने अपनी टेंथ की मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कर दी है। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा टेंथ मार्कशीट पीडीएफ। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी टेंथ की मार्कशीट को अपलोड कर सकते हैं। साइज़ यहाँ पर है A four size and it should be in PDF format. PDF format में होने चाहिए और ए फोर साइज़ में होनी चाहिए। इसी प्रकार से आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट भी यहाँ पर अपलोड कर देनी है। चूज़ फाइल पर क्लिक करके सिलेक्ट करके गैलरी में से यहाँ पर अपलोड कर देनी है। तो इस प्रकार से आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर देने हैं। इसके आगे आएगा प्रीवियस बोर्ड यूनिवर्सिटी, मतलब पिछला ईयर जो आपने क्लियर किया है वो किस यूनिवर्सिटी से किया है। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट में जाना है और अगर आपने, अगर आपका सेकंड ईयर का फॉर्म है तो आपने फर्स्ट ईयर इसी यूनिवर्सिटी से किया होगा। अगर आप लोग फर्स्ट ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो इससे पहले आपने ट्वेल्थ किस बोर्ड से किया है तो आप लोग यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप लोग B A B com first year का फॉर्म भर रहे हो तो आपको यूपी बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपने ट्वेल्थ यूपी बोर्ड से ही किया होगा। अगर नहीं किया है तो अदर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप लोग सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर का फॉर्म भर रहे हो तो आपको सी सी एस यूनिवर्सिटी ही सिलेक्ट कर लेना है। इसके नीचे आपका एनरोलमेंट नंबर सेलेक्ट होकर आ जाएगा। इसके आगे name of the course exam passed, मतलब आपने आ, कौन सा आ, कोर्स पास किया है, तो अगर B A B S C B com जो भी किया है आप लोग यहाँ पर डाल देंगे। इसके नीचे आएगा ईयर, मतलब किस ईयर में किया है तो आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना होगा। दो हज़ार बाईस तेईस सभी यहाँ पर आ रहे हैं। तो अगर आप लोगों का ये थर्ड ईयर का फॉर्म है, इस बार आपका थर्ड ईयर है तेईस में, तो आपका सेकेंड ईयर बाईस में हो गया होगा। अगर इस बार आपका सेकेंड ईयर है तो फर्स्ट ईयर भी आपका बाईस में हो गया होगा, ठीक है। तो पिछले ईयर को आप लोग सिलेक्ट कर लेना। इसके नीचे आप लोग आएंगे तो कॉलेज नेम, मतलब किस कॉलेज से आपने पिछला ईयर कंप्लीट किया है, आपको अपने कॉलेज का नेम डालना है। इसके आगे है ईयर वन, मतलब यहाँ पर ईयर आपका सिलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी सेकेंड ईयर का फॉर्म है तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर सिलेक्ट होकर आ गया है। इसके नीचे आप लोग आएंगे अब यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि एग्जामिनेशन रूल्स एंड रेगुलेशंस, तो यहाँ पर आपको दिखेगा I do hereby declare, यहाँ पर आपको टिक करना है। इस पर टिक करने के बाद में आपको अपनी डिक्लेरेशन देनी है। डिक्लेरेशन देने के बाद में अब ये जो कैप्चा कोड आपको दिख रहा है ये आपको इस वाले बॉक्स में डाल देना है। फिर इसके बाद में आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, क्लोज, डिस्कार्ड और नेक्स्ट का। तो देखो, अगर आप लोगों का फॉर्म बिल्कुल करेक्ट भरा गया है तब आपको नेक्स्ट करना है, वरना आप लोग उसको चेक कर लें, ठीक है। डिस्कार्ड नहीं करना है आपको, वरना पीछे हो जाएगा। क्लोज नहीं करना वरना आपका फॉर्म कट जाएगा, कट हो जाएगा। तो आपको अपने फॉर्म को चेक कर लेना है कि कोई मिस्टेक तो नहीं है, ठीक है। अगर आपका फॉर्म बिल्कुल करेक्ट भरा गया है तो आप लोग नेक्स्ट कर सकते हो। तो जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद में अगला जो पेज ओपन होगा वो होगा सब्जेक्ट सिलेक्शन का और आपका फ़ीस पेमेंट का। तो सब्जेक्ट सिलेक्शन मतलब कि आपको कौन से पेपर में बैक देना है, किस सब्जेक्ट में बैक देना है, आपको वो सिलेक्ट करना है। तो मैं आप लोग बता दूं कि आप लोग बैक पेपर यूजी यानी BA, BSc, BCom, private, regular सभी के लिए एक सब्जेक्ट में भर सकते हैं और पीजी कोर्सों के लिए एक पेपर में Back Paper Form भर सकते हैं। अब यूजी कोर्स के लिए एक पेपर के अगर दो पार्ट हैं या फिर तीन पार्ट हैं तो दोनों और तीनों को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, एक को भी सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जितने पेपर में आपको बैक देना हो उनको सिलेक्ट कर सकते हैं एक सब्जेक्ट के। इसके साथ ही आपको अगर क्वालिफाइंग सब्जेक्ट भी सिलेक्ट करनी हो तो उनको भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। आप लोग फाउंडेशन कोर्स और क्वालिफाइंग कोर्स दोनों को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। दोनों में भी बैक पेपर दे सकते हो और इसके साथ में एक सब्जेक्ट का भी बैक पेपर दे सकते हो और अलग अलग भी दे सकते हो और इन दो को भी साथ दे सकते हो, इन दो को भी साथ दे सकते हो, ठीक है। तीनों का आप लोग बैक पेपर भी साथ दे सकते हो। तो आगे आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करनी है। इसके बाद में सब्जेक्ट सिलेक्शन होने के बाद में आपको अपनी फ़ीस पे करनी है। फ़ीस की बात करें, फ़ीस कितनी होगी, तो फ़ीस उम्मीद है आपकी आठ सौ रुपये होगी, ठीक है। यूजी कोर्स के लिए, पीजी कोर्स के लिए कम ज़्यादा हो सकती है। फ़ीस आप लोग देख लें, ठीक है। तो इस तरीके से आपका फॉर्म भरा जाएगा और पीजी कोर्स के लिए आप लोग केवल एक सब्जेक्ट का ही Back Paper Form भर सकते हैं। तो रेगुलर और प्राइवेट के सभी छात्र इस प्रकार से अपना फॉर्म भर लें। फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आए तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आगे आने वाली न्यूज़ भी इस चैनल के माध्यम से प्राप्त होती रहे। तो thank you so much for watching this video.